प्लाइवोड बिजनस कैसे शुरू करें? प्लाइवोड बिजनस एक ऐसा वेवसाय है जिसकी मांग दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि आजकल लोग प्लाइवोड के परनीचर का इस्तिमाल ज्यादा कर रहे हैं। बेड हो या सोफा, डानिंग टेबल हो या पर कम्प्यूटर डिस्क, हर चीज में लकडी यानि प्लाइवोड का ही इस्तिमाल अधिक किया जाता है। ऐसे में अगर आप भी इस प्लाइवोड के बिजनस को शुरू करना चाहते हैं, तो ये आपके लिए मुनाफ़े का सौधा साबित हो सकता है। बस इस बिजनस को करने के लिए आपको मार्केट की अच्छी जानकारी और अनुभव की आविशक्ता होगी। इस वीडियो में हम आपको प्लाइवोड बिजनस से समंधित जरूरी जानकारी देंगे, जिससे आप अपने प्लाइवोड के बिजनस को आसानी से शुरू कर पाएंगे। तो आईए, इसे के साथ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं एक सक्सेस्फोल प्लाइवोड बिजनस शुरू करने के लिए किन-किन चीजों की जरूरत पड़ेगी। लेकिन उससे पहले हम प्लाइवोड से सम्मधित कुछ और भी महत्वपूर्ण बातों की बारे में जान लेते हैं। प्लाइवोड बिजनस क्या है? प्लाइवोड एक ऐसा बिजनस है जिसमें विभेन प्रकार की लगडियों और समगरियों का इस्तिमाल करके प्लाइवोड तयार किया जाता है। और उसे प्लाइवोड बायर्स को बेजा जाता है। प्लाइवोड व्यवसाय की आजकल बहुत डिमार्ड है। यदि आप इस business को शुरू करते हैं, तो इस से आपको बहुत फाइदा हो सकता है। एक अच्छी प्लाइवोड में मजबूती और आयामी स्थिर्ता होनी चाहिए। साथ ही वो पानी और रसायन प्रतिरोधी होनी चाहिए। वहीं एक अच्छी क्वालिटी की प्लाइवोड में अगनी प्रतिरोधी क्षमता भी होनी चाहिए। प्लाइवोड में इन सभी जरूरी चीजों की उपस्तिती के लिए विबिन प्रकार के रासायनिक तत्वों का इस्तमाल होता है। साथ ही इसमें गोंद का भी प्रयोग किया जाता है। प्लाइवोड बिसनेस कैसे शुरू करें। एक प्लाइवोड बिसनेस शुरू करने के लिए आपको जिन चीजों की जरूरत पड़ेगी। उनके बारे में हम आपको विस्तार से बताते हैं। प्लाइवोड बिसनेस के लिए सही योजना। बिसनेस कोई भी हो बिना प्लानिंग किये आप उसे ठीट प्रकार से शुरू नहीं कर सकते। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि प्लाइवोड के बिसनेस को शुरू करके आप एक अच्छा मुनाफ़ा कमाएं। तो आप उसके लिए एक अच्छी सी योजना जरूर बना लें। अपनी योजना में आप पैसो का इंतजाम कहां से करना है ये डिसाइड करें। और अपना बजट तै करें। साथ ही उसमें आप जगा, लाइसेंस इत्यादी को भी तै करें। और इंवेस्मेंट की अनुसार आपका प्रॉपिट कितना होगा इसकी भी प्लैरिंग करें। प्लाइवोट बिजनस के लिए पूजी या लागत। प्लाइवोट बिजनस एक ऐसा वेवसाय है जिसमें आपको लाखों रुपे की आवशक्ता होती है। इसलिए जब भी आप इस बिजनस को शुरू करें तो पहले आप पैसो की वेवस्ता करें। अगर आप चाहें तो इस बिजनस को शुरू करने के लिए सरकारी लोन भी ले सकते हैं। प्लाइवोट बिजनस के लिए जगा एक plywood business शुरू करने के लिए उद्यमी को एक बड़ी जगा की आवशक्ता होती है क्योंकि ये एक ऐसा website है जिसमें आपको कम से कम 5000 वर्क फीट या उससे भी अधिक जगा की ज़रूरत पड़ती है यदि आपके पास खुद की जमीन है तो आप इस business को वहीं शुरू कर सकते हैं नहीं तो इसके लिए आप किराय पर भी जगा ले सकते हैं machinery equipment की ज़रूरत spindleless spilling machine, hot press machine, dipping machine, brush sanding machine, logwood deparker 3 deck, 4 section का roller, vineyard dryer, steel bowl, lift loading और unloading scissor, glue mixture, glue separator कैची, trolley, pedal chopper, core dry press, DC saw manual, generator plywood business के लिए कच्चे माल की आविशकता plywood business को करने के लिए machinery up current के साथ ही आपको raw material खरीदने की भी ज़रूरत पड़ती है इन raw material के द्वारा ही plywood को तयार किया जाता है plywood में जिन कच्चे माल का इस्तमाल किया जाता है वो इस प्रकार है इमारती लकडी, coal, gold जरूरी license और registration plywood business शुरू करने के लिए आपको कुछ जरूरी license और registration कराने की जरूरत भी पड़ती है जैसे अपने business के नाम का registration, GST registration, bank में चालू खाता खोलने की जरूरत और business के नाम से pancard बनवाने की आविशकता होती है इसके अलावा उद्यमी को factory license और trade license भी लेना होता है जो आपको आपके निकट के नगर नगम और नगर पालिका से मिल जाता है इसके अलावा fire department से no object certificate लेना होता है और साथ ही forest department से भी permission लेनी पड़ती है plywood business से होने वाला मुनाफा plywood business में मुनाफा आपके द्वारा लगाए गई लाकत पर निर्भर करता है जितना ज़्यादा investment उतना ज़्यादा profit साथ ही ये मुनाफा आपके product की quality पर भी निर्भर करता है अगर आप अपने customer को quality product देंगे तो आपके customer का भरोसा आपके उपर मजबूत हो जाएगा और वो long term के लिए आपसे चोड़ जाएगे इस तरहें आप दिन दो गुनी और रात चोगुनी कमाई करेंगे plywood business की marketing और promotion हर business की तरह plywood business की भी marketing और promotion करने की ज़रुवत पड़ती है इसकी marketing और promotion से business को आगे पढ़ाने में मदद मिलती है अपने plywood business का promotion आप newspaper, pamphlet, आदिके जरिये कर सकते हैं वही online social networking sites के द्वारा भी आप अपने plywood business को promote कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हमने आपको दिये plywood business की पूरी जानकारी कैसा लगा आपके वीडियो हमें comment करके जरूर बताएगा Okay Credit, business okay है